Hello friends, welcome to our next video. इस वीडियो में हम लोग सम नंबर एट कवर करने जा रहे हैं और स्टार्ट करने से पहले जैसे कि हम करते हैं अपनी स्टेटमेंट को रीड करेंगे एक दफ़ा अच्छे से। तो देखिए क्या लिख रखा है, department one of Coromandel chemical conduct a process which require mixing of material, ठीक है, and cooking of the mixture in batches of one thousand laps each. One thousand laps each है, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। Cooking result in ten percent loss of waste, ten percent का उनका लॉस हुआ है। ऑल्सो पास्ट एक्सपीरियंस, जो उनका पास्ट एक्सपीरियंस है, show that two batches out of every ten started in the process are spoiled. ये जो है ये स्पॉइल हुआ है, ये हम जब सम करेंगे तब आपको समझाऊंगी, ठीक है। The production record for March two thousand sixteen show the following. ये इसके सारे प्रोडक्शन की जो भी चीज़ें हैं सारी बता रखी हैं। Production starting in the process fifty batches one thousand laps. आपको प्रोसेस अकाउंट सिंपल बनाना आता है ना, वही लिख रखा है। फिफ्टी बैचेज है, वन थाउजेंड लैप्स है, अमाउंट नहीं दे रखा, फिफ्टी बैचेज है, वन थाउजेंड यूनिट्स है। ये देखो फिफ्टी थाउजेंड मतलब टोटल हमारे यूनिट्स हो गए, fifty batches multiply one thousand laps मिला के हो गए हमारे फिफ्टी थाउजेंड यूनिट्स, ठीक है। उसके बाद इसकी हमें नीचे देखो कॉस्ट दे रखी है, cost recorded during the month total, total cost दे रखी है फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो हमने इसकी टोटल कॉस्ट है फोर्टी फाइव थाउजेंड वो ले लेनी है, ठीक है। उसके बाद देखो production completed and transfer to finish goods, जो फिनिश गुड्स की हम एंट्री डालते हैं लास्ट में, जो कि नेक्स्ट अकाउंट में ट्रांसफर होते हैं, वो बोले three four two zero zero laps है, तो उसको हमने यहाँ पे लिख दिया बाय फिनिश ट्रांसफर थ्री फोर टू टू, ये ट्रांसफ़र होनी है जो वैल्यू, इधर वाला अमाउंट अभी हमें पता नहीं है, वो हम निकालते होते हैं, ठीक है। There is no inventory of work in progress at the beginning और at the end of the month, कोई इनकी इन्वेंट्री नहीं है, कोई कुछ नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद वापस ऊपर आ जाते हैं, हमने ये वाली एंट्री डाल ली, ठीक है। उसके बाद हमने ये वाली एंट्री डाली, मैं यहाँ पे टिक मार्क कर दूँ, ये एंट्री होगी और ये एंट्री होगी, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ऊपर बोल रखा था cooking result in ten percent loss of weight of the mixture, ten percent उनका लॉस हुआ है, तो ये जो लॉस ऑफ वेट है फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर अगर आप टेन परसेंट लगाते हो तो फाइव थाउजेंड आता है, फाइव थाउजेंड आ गया हमारा लॉस, ठीक है। उसके बाद क्या बोल रखा है, उसके बाद देखिए past experience show that two batches, two batches out of every ten starting in the process are spoiled. पहले तो यह है spoiled, that means normal loss, ठीक है, नॉर्मल लॉस। अब देखो ये कैसे निकालना है, बोला है two batches out of ten, two divided by ten, तो टू डिवाइडेड बाई टेन करो या आप जैसे मर्जी कर लो, इसका हटा के ऊपर कर लो, ट्वेंटी परसेंट आपकी बनती है। टू ओवर टेन हमारा ट्वेंटी परसेंट होता है, तो हम लगा रहे हैं नॉर्मल लॉस और उसके ऊपर आ रहा है हमारा ट्वेंटी परसेंट, तो हम ट्वेंटी परसेंट फिफ्टी थाउजेंड पे लगा रहे हैं तो हमारे यार टेन थाउजेंड की नॉर्मल लॉस।
ठीक है, अब हमने ये भी वैल्यू ले आ गई हमारी। अब हमारे पास ये तीन वैल्यूज़ नहीं आई, इसका ये वाली वैल्यू, इसकी ये और इसकी ये। ये हमारा ओल्ड मेथड है जो हम करते हैं, पिछले सम्स में भी किया है। अब नॉर्मल लॉस के लिए पहले आपको यूनिट्स देखने हैं, fifty thousand minus five thousand loss and ten thousand loss करके नॉर्मल आउटपुट निकल आया आपका थर्टी फाइव थाउजेंड। देन जो फाइनल प्रोडक्शन के लिए दे रखे हैं थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड, उसको लेस कर दिया एट हंड्रेड आपके आगे। अब नॉर्मल लॉस, अब नॉर्मल लॉस के यूनिट्स मिल गए हमें एट हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद अब हमने अब नॉर्मल लॉस की कॉस्ट निकालनी होती है और इसका होता है एक फॉर्मूला। अब नॉर्मल लॉस की कॉस्ट निकालने के लिए नॉर्मल आउटपुट की cost divided by normal output, normal output ये निकले थे। अब अगर हमने इसकी कॉस्ट निकालनी है, जिस जिसके हमने यूनिट्स माइनस प्लस माइनस किए हैं उसी उसी के हम कॉस्ट की जो इधर वाला अमाउंट है उसको प्लस माइनस कर देंगे, जिस जिसके हमने यूनिट्स लिए हैं, ठीक है। फोर्टी फाइव थाउजेंड, इधर कुछ भी नहीं है तो हमारा अकेला फोर्टी फाइव थाउजेंड ही रह गया। इन दोनों के यूनिट्स लिए थे हमने माइनस करने के लिए, तो इधर तो वैल्यूज़ ही नहीं है, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड का फोर्टी फाइव थाउजेंड ऊपर रह गया, नीचे नॉर्मल आउटपुट थर्टी फाइव थाउजेंड और अब नॉर्मल लॉस है हमारा एट हंड्रेड करके आ गई हमारी value one zero two nine, that is our abnormal loss. और अब आप इसको प्लस माइनस करोगे तो आपकी फाइनल, फाइनल जो ट्रांसफ़र होनी है उसकी वैल्यू भी निकल आएगी। कुछ नहीं था इस सम में, बहुत इजी सम था, छोटा सा सम था, सोचा आपको समझा दूं। इससे अगला सम थोड़ा इंपॉर्टेंट है, देखिए लिख भी रखा है वेरी इंपॉर्टेंट, तो नेक्स्ट वीडियो में उसको कवर अप करते हैं। Bye bye guys.